नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
केरल के वीपीएस लेकशोर अस्पताल में साल 2009 में हुए अंगदान का मुद्दा एक बार फिर चर्चा में है। अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद के कार्यकर्ता अंगदान में गड़बड़ी का आरोप लगाकर जांच की मांग कर रहे हैं। ABVP कार्यकर्ता ने शनिवार को इस मांग को लेकर प्रदर्शन कर रहे थे। इस दौरान पुलिस ने उन पर वाटर कैनन का इस्तेमाल किया। प्रदर्शनकारियों को तितर-बितर करने के लिए पुलिस ने हल्का बल प्रयोग किया। कुछ कार्यकर्ताओं को लाठियां मारी और कई प्रदर्शनकारियों को हिरासत में भी लिया। ये कार्यकर्ता कोची के वीपीएस लेकशोर अस्पताल तक मार्च कर रहे थे। मामला साल 2009 का है। 21 साल के एबिन बीजे एक रोड एक्सीडेंट में घायल हो गए थे। एक्सीडेंट के बाद युवक को मार बेसलियोस अस्पताल में भर्ती कराया गया। आरोप है कि अस्पताल में एबिन का सही इलाज नहीं हुआ, जिसके बाद परिजन उसे वीपीएस लेकशोर अस्पताल ले गए। यहाँ इलाज के कुछ घंटों बाद डॉक्टरों ने एबिन को ब्रेन डेड घोषित कर दिया। वीपीएस लेकशोर अस्पताल ने एबिन परिजन को उसका अंगदान करने के लिए प्रेरित किया। परिजन की मंजूरी के बाद युवक के बॉडी पार्ट्स डोनेट किए गए, जिसमें गड़बड़ी का आरोप लगाया जा रहा है। इस मामले की जांच के लिए कोल्लम के डॉक्टर एस गणपति ने कोर्ट में याचिका दायर की थी। याचिका पर सुनवाई करते हुए judicial first class magistrate court ने हाल ही में अधिकारियों को 8 डॉक्टरों और वीपीएस लेकशोर अस्पताल को समन जारी करने का निर्देश दिया था। वीपीएस लेकशोर अस्पताल प्रशासन ने कहा कि अंग डोनेट से पहले नियमों के अनुसार मृतक की मां की लिखित सहमति ली गई थी। इसके अलावा केरल में अंग प्रत्यारोपण से जुड़ी एकमात्र पंजीकृत संस्था society for organ retrieval and transplantation की भी मदद मांगी गई थी। अस्पताल प्रशासन का कहना है कि हम जांच में सहयोग करने को तैयार हैं।
इसी के साथ बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।